प्यारे बच्चों, sudhi hindi classes में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम भारतेंदु हरिश्चंद्र, जिन्हें हम युग प्रवर्तक के नाम से जानते हैं, किस नाम से जानते हैं? युग प्रवर्तक के नाम से जानते हैं तथा हिंदी गद्य के प्रवर्तक भी इन्हें कहा गया है। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को हिंदी गद्य का प्रवर्तक कवि माना जाता है। तो इनका जीवन परिचय और साहित्यिक परिचय दोनों देखेंगे, गद्य में भी देखेंगे और पद्य में इनका साहित्यिक परिचय हम देखेंगे कि पद्य में थोड़ा लिखा हुआ है। अगर हमारे बच्चे गद्य और पद्य दोनों को लिख देंगे तो अध्यापक जो है, जो एग्जामिनर है, वह अच्छे अंक दे देता है, अर्थात पूरे अंक प्राप्त हो जाते हैं। तो पहले हम पद में कैसे इनका जीवन परिचय देखेंगे। तो जीवन परिचय बताने के पूर्व यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें। देखिए भारतेंदु हरिश्चंद्र का साहित्यिक परिचय। भारतेंदु हरिश्चंद्र थे सेवक भारी, भारत की दुर्दशा देख के भयो दुखारी। लिखे अनेकों ग्रंथ विजयनी भारत जननी, भारत की दुर्दशा सत्सई प्रेम योगिनी। पिता श्री गोपाल चंद काशी को वासी, ब्रजभाषा में बोल जगाए भारतवासी। लिए जन्म उन्नीस सात के संवत्सर में, लियो जन्म उन्नीस सात के संवत्सर में, देशभक्ति की लहर जगाई भारत भर में। ऐसे हमारे साहित्यकार जो युग प्रवर्तक और हिंदी गद्य के प्रवर्तक भारतेंदु हरिश्चंद्र जी थे। इनका जन्म कब हुआ था? उन्नीस सात के संवत्सर में, अर्थात 1907 संवत में, उन्नीस संवत 1907 में इनका जन्म हुआ था। तो सन और संवत में अंतर क्या होता है? किसी सन में अगर हम सत्तावन वर्ष जोड़ दें तो वह संवत बन जाता है, और किसी संवत में अगर हम सत्तावन वर्ष माइनस कर देते हैं तो वह सन बन जाता है। तो इस तरह भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म 1850 ईस्वी में हुआ था। तो इसमें सत्तावन अगर जोड़ देते हैं तो 1907 हो जाता है। तो ये संवत है। तो यह हमारा इनका साहित्यिक परिचय पद में है, क्योंकि पद में बताने वालों की संख्या बहुत कम होती है, कोई नहीं बताता है। लेकिन ये पद में भारतेंदु हरिश्चंद्र का जीवन परिचय है, साहित्यिक परिचय है। तथा अब देखिए आगे गद्य में भारतेंदु हरिश्चंद्र युग प्रवर्तक थे, ये बहुआयामी साहित्यकार थे। वे हिंदी गद्य के प्रवर्तक माने जाते थे। क्या है? हिंदी गद्य के प्रवर्तक माने जाते हैं। भारतेंदु का जन्म काशी में 1850 ईस्वी में हुआ था। वे प्रतिभा संपन्न और अत्यंत संवेदनशील व्यक्ति थे। 35 वर्ष की अल्पायु में, अल्प जीवन में इन्होंने हिंदी साहित्य की जो समृद्धि की वह सामान्य व्यक्ति के लिए असंभव है। अर्थात इतने कम उम्र में, 35 वर्ष की अल्पायु में इन्होंने इतनी हिंदी की समृद्धि की कि जो एक सामान्य व्यक्ति के लिए असंभव है। इनकी कृतियां इस प्रकार हैं। मौलिक नाटक, मौलिक नाटक सत्य हरिश्चंद्र, नील देवी, भारत दुर्दशा और अंधेर नगरी। इसमें ये रचनाएं भी पूछी जाती हैं, रचनाएं इंपॉर्टेंट हैं, हमारे बच्चे इसे नोट कर लें कॉपी पर अथवा इस पर टिक कर लें, जिससे कि वो देख लें और याद कर लें। भारत दुर्दशा और अंधेर नगरी, ये दोनों जो मौलिक नाटक हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं और ये बार-बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। अनुदित नाटक है मुद्रा राक्षस, रत्नावली, भारत जननी और कर्पूर मंजरी। इसमें भी दो रचनाएं इंपॉर्टेंट है, रत्नावली और कर्पूर मंजरी। ये दोनों रचनाएं बहुत पूछी जाती हैं और आने वाली परीक्षा में भी पूछी जा सकती हैं। तो रत्नावली और कर्पूर मंजरी भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना है। अगला है निबंध संग्रह, सुलोचना, मदलसा और लीलावती, ये इनके निबंध संग्रह रहे हैं। इस प्रकार हमारे भारतेंदु हरिश्चंद्र का यह संक्षिप्त जीवन परिचय है। अगर हमारे बच्चे पद में भी और गद्य में भी दोनों में अगर इसे लिख देते हैं तो उन्हें अच्छे अंक प्राप्त हो जाते, मिल जाते हैं।